हेलो एंड वेलकम टू कारखाना फ्रेंज क्या आप भी टाटा टियागो लेने के मूड में हैं और इसके XE और XT वेरिंट में कन्फ्यूज हैं कि आपके लिए कौन सा वेरिंट रहेगा यूसफुल तो ये वीडियो आपके लिए ही है क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपके लिए XE और XT में कौन-कौन से डिफरेंशिज आते हैं इसकी डिटेल्ड इन्फरमिशन आपको इस वीडियो में देंगे लेकिन वीडियो एंड तर देखें इसका कोई में हिस्साध शिप ना करें टाटा टियागो इंजन स्पेक्स की बात करें तो यहाँ पे आपको रेमिट्रॉन 1.2 लीडर फ्री सिलिंडर इंजन मिल जाता है साथ ये गाड़ी आपको 86 PS की पावर और 113 एनम डॉक जनरीट करके देती है और अगर इसके डैमेंशन की बात करें तो टाटा टियागो की डैमेंशन हर वेनिड में सेम रहने वाली है इसकी लेंध 3765 mm, विट 1677 mm, एंड हाइट 1535 mm की है टाटा टियागो में आपको 2400 याने की 2400 mm की वील बेस मिल जाती है ग्राउंड क्लेरंस की बात करें तो यहां पे आपको 170 mm की ग्राउंड क्लेरंस भी मिल जाती है और बूट स्पेस में आपको 242 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है साथ एकर बात करें इसके टायर साइज की तो XE, XT, XZ और XZA में आपको R14 याने की 14 इंच के वील्स मिल जाते है इसके फ्यूल के पैसिटी की बात करें तो इसमें आपको 35 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है जो कि सारे वीरिंट में सेम ही रहने वाला है अब बात करते हैं XE और XT वेरिंट में डिफरेंसिस की तो सबसे पहले बात करेंगे इनके प्राइस की तो जहां पर आपको टाटा टियेगो XE पेट्रोल जिसका एक शोरून प्राइस 4,69,000 रूपीज है तो वही पर इसके XT वेरिंट का 5,33,000 रूपीज है यानि अगर बात करें तो इन दोनों के प्राइस जिफरेंसिस की बात करें तो यहां पर आपको 64,000 रूपीज का फर्क मिलता है अब हम बात अगर एकस्टीर सी करें तो XT वेरिंट में आपको बॉडी कलर्ड आउट साइड डोर हैंडल्स मिल जाते हैं अगर अब इसके इंटीर की बात करें तो XT वेरिंट में आपको प्रीमियम प्यानो ब्लाइक फिनिश ओन स्टेरिंग वील मिल जाता है अब इस गाड़ी की सेफटी और सिफरेटी की बात करें तो XT में आपको क्या-क्या जादा मिलता है वो मिलता है आपको स्पीड डिपेंडेंट आटो डूर लॉक्स फॉलो मी होम लैंप्स दे एंड नाइड आयर वियन और रियर पार कसिस सेंसर एंड डिस्प्ले वैसे तो आपको XE वेरिंट में भी रियर पार कसिस सेंसर मिल जाते हैं फोर स्पीकर्स मिल जाते हैं AM, FM, USB कनेक्टिविटी स्पीड डिपेंडेंट वॉल्यम कंट्रोल Bluetooth कनेक्टिविटी फोन बुक एक्सेस, आडियो स्ट्रेमिंग जीव कार अप, Tata Smart Manual एंड Tata Service Connect भी मिल जाता है Comfort and Convenience की बात करें तो XT वेरिंट में आपको Power Window, Front and Rears मिल जाती है Central Locking मिलती है And Electric Adjustment for ORVM मिल जाते हैं तो 64,000 रुपे एक्स्ट्रा पे करने के बाद आपको ये 26 चीज़े एक्स्ट्रा मिलती हैं XT वेरिंट में तो हमारे Analysis के Basis पे अगर आप XAE वेरिंट लेना चाहते हैं लेकिन अगर आप उसमें 64,000 रुपे यानि के XT के लिए आप जाते हैं तो XT लेना वर्थ होगा क्योंकि इन 64,000 रुपे में आपको सीधा सीधा 26 चीज़ें जादा मिलती हैं जो कि आप वैसे तो ये आफटर मार्केट में थोड़े कम दाम में लगा सकते हैं लेकिन कुछ पैसे बचाने के लिए आपको वो Finish या फिर वो Quality से कॉंप्रमाइस करना पड़ता है तो हमारी राय यही है कि आप अगर XE ले रहे हैं और आपका वज़ट अगर थोड़ा सा उपर जा सकता है तो आप XT variant पर ही जाएं यह एक फायदे का सौधा होगा तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं अपने experiences भी हमें कमेंट करके बता सकते हैं साथ ही कोई suggestion हो किसी topic पे आपको एक थे हमें करो दो आपका राव लात कर बाम डर्त मध्ने राव रवस्याएं